हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों एक नए अपडेट के साथ आ रहे हैं जो कि UP PCS-J main examination से रिलेटेड दोस्तों ये अपडेट होगा। साथियों इसमें हम बात करेंगे कि UP PCS-J main examination में आप अपने निबंध को कैसे लिखेंगे। जी हाँ दोस्तों, बात करते हैं जब हिंदी के निबंध की, और उसी के बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि आपके टॉपिक में मीन्स कि आपके इस बार के सिलेबस में हिंदी को भी शामिल कर दिया गया है। जब हिंदी को शामिल कर दिया गया है तो उससे रिलेटेड आपको एसे लिखना होगा और उसी एसे के बारे में हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं कि किस फॉर्मेट में आपका एसे लिखा जाएगा, कैसा आपका एसे होगा, कौन-कौन से टॉपिक पे आपको प्रोबेबली एसे लिखने की आवश्यकता होती है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप ये देख लीजिए, ये यूपीएससी का फॉर्मेट है और यही यूपीएससी का फॉर्मेट आपके एग्जामिनेशन में ऐसे ही आपको कॉपी आपके एग्जामिनेशन हॉल में आपको दिया जाएगा। लेफ्ट साइड से भी मार्जिन रहता है, राइट साइड से भी मार्जिन रहता है और ऊपर से भी मार्जिन रहता है। जो आपको मैटर लिखना होता है, ये जो बीच का जो पोर्शन बच रहा है, इसी बीच के पोर्शन में पूरे आपको अपने मैटर को लिखना होता है। और साथ ही साथ साथियों यहाँ पे वर्ड लिमिट्स का भी बताया जाता है कि हाँ इतने वर्ड लिमिट्स में आपको क्या करता है, अपने एसे को, अपने आंसर को, अपने प्रेसिस को, जितने भी चीज़ें होते हैं इसी दिए हुए वर्ड लिमिट्स में और इन दिन इसी दिए हुए प्लेस में आपको क्या होता है, लिखना होता है। तो दोस्तों ये होता है फॉर्मेट यूपीएससी का और यही फॉर्मेट हमको ऑलरेडी दिया जाता है जब हम आप एग्जामिनेशन देने जाते हैं सेंटर पे। अब देखिए मैंने कौन-कौन सा टॉपिक लिया है। यहाँ पे जो मैंने साथियों टॉपिक लिया है वो हिंदी निबंध का टॉपिक लिया है। और साथियों मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, ये जो मैंने टॉपिक ऑप्ट किया है ये पिछले बार 2011 के पेपर में पूछा गया था। किसके 2011 के पेपर में? तो साथियों आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश सहायक अभियोजन अधिकारी मीन्स कि एपीओ का पेपर होता है, असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूशन का, और उसी एपीओ के पेपर में 2011 में प्रीवियस ईयर में 2011 के प्रीवियस ईयर पेपर में ये क्वेश्चन पूछा गया था एज अ एसे के रूप में। तो वहीं से इसको ऑप्ट किया गया है और लेकर के मैं आया हूँ, क्योंकि इसी से रिलेटेड आपके पास भी एसे आएंगे। इससे आगे चल करके बहुत ज़्यादा एसे मैंने 25 टॉपिक 30 टॉपिक ऑलरेडी मैंने अपनी इसी यूट्यूब चैनल पे बता दिया है कि हाँ इस, इस टॉपिक को अगर आप पढ़ लेते हैं तो पॉसिबिलिटी है कि उसी में से कहीं ना कहीं आपको एक एसे ज़रूर मिल जाएगा। और आप जब एग्जामिनेशन में बैठते हैं तो आपको एक ही एसे लिखने के लिए आता है। तीन एसे का टॉपिक आएगा, उसमें से आपको एक चूज़ करना होता है और वो जो आप वही एसे चूज़ करिएगा जिसमें आपने थोड़ा बहुत आपके पास अच्छा खासा नॉलेज हो और उसी टॉपिक पे आपको क्या करना होता है, एसे अपना फ्रेम करना होता है। तो साथियों देखिए आज जो मैंने टॉपिक लिया है दहेज प्रथा पे लिया है। और साथियों आप सभी को पता होगा कि इस पर UP PCS-J main examination के लिए इस बार 9 माइनर एक्ट्स को भी शामिल कर दिया गया है, जो कि जीएस के पोर्शन में शामिल किया गया है। और वहाँ पे भी violation of dowry prohibition act सभी चीज़ों को वहाँ पे डाला गया है। मीन्स कि महिलाओं से रिलेटेड इतने कानूनों को इस बार डाल दिया गया है UP मेन एग्जामिनेशन के सिलेबस में, वो तो जीएस के पोर्शन में डाला गया, बट वहाँ के भी टॉपिक्स क्या कर सकते हैं, हमारे एग्जामिनेशन में आ सकते हैं। तो उसी से भी आप चाहें तो कोरिलेट करके वहाँ से भी कुछ मैटर ऑप्ट कर सकते हैं, कुछ आप कहीं से भी मैटर ऑप्ट करके ये सारी बातें लिख सकते हैं। तो देखिए आज हम बात करने वाले हैं दहेज प्रथा। ये क्या एक प्रकार का समस्या है कि एक प्रकार का समाधान है, इन दोनों मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। जो दहेज होता है, जो डावर होता है, क्या ये एक प्रकार का समस्या उत्पन्न कर रहा है, किसके लिए समस्या है और किसके लिए क्या है, समाधान है। मीन्स कि जो फैमिली, जो रिच फैमिली है उसके लिए तो समाधान है, इसलिए समाधान है कि वो सोचता है कि मैं अपनी बेटी को कितना ज़्यादा से ज़्यादा मैं उसको दे दूं, स्त्री धन दे दूं, उसके लिए मैं जितना ज़्यादा है हमारे पास जेवर, गहने, मीन्स की पैसा, रुपया जो भी है, एज अ डावर के रूप में, एज अ गिफ्ट के रूप में, एज अ सिक्योरिटी के रूप में मैं अपनी बेटी को दे देता हूँ। तो उसके लिए तो ये समाधान के तौर पे काम करता है। लेकिन समस्या किसके लिए है? समस्या साथियों उन व्यक्तियों के लिए है जिनके घर में पैसा कमाने का कोई सोर्स नहीं है। जैसे कोई गरीब पिता है, अपनी बेटी की शादी करने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है, लेकिन फिर भी वो दहेज के लिए पैसा इकट्ठा नहीं कर पा रहा है, तो क्या है उसके लिए समस्या है। इन्हीं दोनों मुद्दे पर आज हम बात करने वाले हैं कि कैसा समस्या है दहेज और कैसा समाधान है दहेज। जी हाँ दोस्तों, बिना देर किए हम इसको स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये मेरा जो है पार्ट है आज सेकंड है, जो आज मैं पार्ट आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ। ऑलरेडी मैंने इसके एक पार्ट को मैंने डन करा दिया है, उसमें भी आप चाहें तो देख सकते हैं, हमारे इसी यूट्यूब चैनल पे वो भी पड़ा है, आप उसको भी देख सकते हैं। और साथ ही साथ मैं इंग्लिश का भी तीन सेशन ऑलरेडी ले चुका हूँ इंग्लिश के हिस्से का, आपने अगर उसको भी वॉच नहीं किया तो साथियों प्लीज़ आप उसको भी वॉच कर लीजिए, उसमें भी रेलिवेंट मैटर मैंने इसी टाइप के दिए हैं। अब दहेज की अगर हम बात करते हैं साथियों, तो दहेज में क्या आता है, इसके संदर्भ के बारे में हमें लिखना पड़ता है। कभी भी हम लोग कोई भी टॉपिक लिखते हैं तो हमें उसके इंट्रोडक्शंस के बारे में लिखना होता है। अगर हम English ESSAY की बात करते हैं तो वहाँ पे हमें इंट्रोडक्शन लिखना पड़ता है। इंट्रोडक्शन के बाद से उसके सोर्सेस को हम लिखेंगे कि हाँ आखिर में दहेज की बात हम कर रहे हैं, डावर की, तो डावर को इंट्रोडक्ट करेंगे कि ये डावर कब से आ रहा था, क्या आदि अनादि कालों से डावर का ये जो कुप्रथा है ये चली आ रही है कि नहीं चली आ रही है, इसके बारे में लिखेंगे। उसके बाद से उसके सिग्निफिकेंसेस को लिखेंगे कि हाँ इसको देने के क्या सिग्निफिकेंसेस हैं, न देने के क्या उसके डिमेरिट्स हैं। तो इस प्रकार से सारी बातों को आपको क्या होता है अपने एसे में इनकॉर्पोरेट करना होता है। जी हाँ दोस्तों, देखिए उसी को ध्यान में रखते हुए मैं ये लिखा हूँ। प्राचीन काल से ही भारत, मीन्स की जो प्राचीन काल है, मीन्स की बहुत पुराने काल से ही भारतीय समाज में इस प्रकार की प्रथाएं विद्यमान रहती हैं। किस प्रकार की? दहेज लेने वाली जो प्रथा है ये प्राचीन काल से ही विद्यमान है। ऐसा नहीं है कि ये आज पैदा हुआ है और ये आज की उपज है, नहीं साथियों, ये आज की उपज नहीं है। जो दहेज है ये आदि अनादि कालों से चला आ रहा है। आपको मैंने इंग्लिश का ऐसे लिखवाया था तो उस इंग्लिश के एसे में मैंने बताया था कि ये लॉर्ड बुद्धा के समय से भी चला आ रहा है। कौन सा परंपरा? जो दहेज लेने का परंपरा है, जो डावर लेने का परंपरा है, ये लॉर्ड बुद्धा महावीर के समय से ही चला आ रहा था। तो आप चाहेंगे तो ये बातें भी आप यहाँ पे इनकॉर्पोरेट कर सकती हैं, जैसे कि सती प्रथा, दहेज प्रथा आदि।
जिनमें से अधिकांश परंपराओं का सूतपात्र किसी अच्छे उद्देश्य के लिए किया गया था। ये जो दहेज परंपरा लागू किया गया था या फिर जो सती प्रथा होता था, ये किस चीज़ के लिए किया गया था? ये पुराने ज़माने में, आज के कई हज़ार साल पहले इसको किया किया जा रहा था। इसलिए किया जा रहा था क्योंकि उसका कुछ अच्छा उद्देश्य उस टाइम निकल रहा था। लेकिन अब ये दहेज प्रथा जो हो गया है, ये क्या कर बन गया है? यह एक समस्या बन गया है। किसके लिए समस्या बन गया है? समाज में। ये समाज के लिए एक बहुत बड़ा ये कुप्रथा, अब कुप्रथा का ये रूप धारण कर लिया। पहले इसको समाधान के रूप में देखा जाता था दहेज को, लेकिन अब जैसे जैसे समय बीतता गया, जैसे जैसे लोग मॉडर्न होते गए, जैसे जैसे लोग विकास करते गए, वैसे वैसे ये क्या करता गया, अपना ये रूप को और बृहद करता गया और इविल के तरीके पे ये कार्य करता गया। कौन? ये जो दहेज है, जो दहेज प्रथा है, ये प्रथा था, अब ये कुप्रथा में बदल गया है। लेकिन धीरे धीरे यह प्रथा कुप्रथा बन गई। जो दहेज प्रथा थी, जो दहेज लिया जाता था और जो दहेज दिया जाता था, इसको अच्छा चीज़ माना जाता था पहले। लेकिन बाय द टाइमिंग ये धीरे धीरे क्या हो गया, इस मॉडर्न इस मॉडर्न एज में ये क्या हो गया, ये एक कुप्रथा का रूप इसने ग्रहण कर लिया। दहेज प्रथा हमारे समाज में ही एक कुरीति बनकर उभरी है। हम अगर दहेज की बात करते हैं तो दहेज दोस्तों, जब हम शादी ब्याह में किसी के जाते हैं तो हम लोगों से लोग कभी कभी सेखी बघारने के लिए कहते हैं कि इस लड़के को बीस लाख रुपए का दहेज मिल रहा है, प्लस फोर व्हीलर मिल रही है, फिर ये चीज़ मिल रहा है। तो ये क्या हो गया है, ये इस प्रकार का दिखावा हो गया, ये ट्रेंड में चल रहा है कि हाँ जितना ज़्यादा से ज़्यादा दहेज हम ले रहे हैं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम शादी में खर्चा कर रहे हैं, उतना ज़्यादा से ज़्यादा हमारा शादी बेहतर होगा। और जिस शादी में हम दहेज नहीं दे रहे हैं, जिसमें हम खर्चा नहीं कर रहे हैं, मीन्स कि अपराध जो खर्चा नहीं करना चाहिए, अगर वो खर्चा नहीं कर रहे हैं तो शादी क्या है, वो शादी बेकार है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ समाज का ढकोसला है। समाज के द्वारा इस तरह की बातों को दिखाया जा रहा है जो कि इससे किसी भी चीज़ से कोरिलेट नहीं किया जा सकता है। वही बात बनाया जा रहा है, ये एक कुरीति बन गया है। दहेज जो हो रहा है, इन सभी चीज़ों को देखते हुए सबको कंपाइल आप करेंगे तो ये एक प्रकार का कुरीति बन करके हमारे समाज में उभर रहा है। दहेज प्रथा जिसमें न जाने कितने परिवारों को चपेट में ले लिया। आप सभी को दोस्तों पता होगा, आप लॉ के स्टूडेंट हैं, आप सभी लोगों को पता है कि आप लॉ के स्टूडेंट हैं। और जब लॉ के स्टूडेंट हैं तो आपने क्रुएल्टी को डेफिनेटली पढ़ा होगा इंडियन पिनल कोड में। मैं सेक्शन भी कोरिलेट यहाँ पे कर दे रहा हूँ, सेक्शन 498 ए आपने पढ़ा होगा, सेक्शन 304 बी आपने पढ़ा होगा, साथ साथ इंडियन एविडेंस का 113 बी भी आपने पढ़ा होगा। तो साथियों ये सभी सेक्शंस को इनकॉर्पोरेट करने की क्या आवश्यकता थी? इसलिए इनकॉर्पोरेट करने की आवश्यकता थी कि महिलाओं के ऊपर क्या कर, क्या किया जाता था, दहेज न मिलने के कारण उनके ऊपर क्रुएल्टी किया जाता था, शादी के बाद उनसे बार बार मेंटल क्रुएल्टी किया जाता था, उनसे फिजिकल क्रुएल्टी किया जाता था, और उनसे क्या किया जाता, बार बार उनसे डिमांड की जाती थी मनी की, कुछ सिक्योरिटीज़ की, कुछ गारंटीज़ की। इन सभी चीज़ों से क्या किया जाता था, कैश में, काइंड में उनसे डिमांड किया जाता था कि तुम दहेज के रूप में ये सारी चीज़ें क्या लेकर के आओ, लेकर के आओ। और ये कितने हज़ारों लाखों करोड़ों परिवारों को दहेज क्या किया, अपनी चपेट में ले लिया। पैसे की भूख ऐसी है जो कि दहेज में दिख रही है, दहेज के रूप में। इस प्रथा के अंतर्गत युवती का पिता उसके ससुराल विदा करते समय तोहफे और कुछ धन देता था। पहले क्या होता था, पहले जब लड़कियाँ विदा होती थी तो उसका पिता जो होता था अपने खुशी से कुछ तोहफे दे देता था और कुछ धन दे देता था, अपनी खुशी से देता था। तो ये प्रथा अच्छी थी, लेकिन अब ये क्या बन गई, अभी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि ये एक कुप्रथा का रूप ग्रहण कर ली है कि मेरा लड़का अगर सरकारी नौकरी पा गया है तो उसे कम से कम बीस लाख रुपया चाहिए, प्लस फोर व्हीलर चाहिए और तमाम चीज़ें जो ज़रूरी होती हैं वो सारी चीज़ें हमको घर का जितने भी एसेस होते हैं, जितने भी सामग्री होती हैं, सारी के सारी हमको लड़की के यहाँ से ही चाहिए। तो ये इस प्रकार का क्या हो गया, ये इस प्रकार का कुप्रथा हो गया। पहले ये कुप्रथा नहीं हुआ करता था। पहले साथियों इसको प्यार से जो माता पिता होते थे कुछ पैसा रुपया उसको दे देते थे, कुछ उसको गहने दे देते, मीन्स कि जिसके पास जितना होता था। लेकिन अब ये क्या बन गया, अब दहेज जो हो गया है एक प्रकार की मजबूरी बन गई है। इस प्रथा के अंतर्गत युवती का पिता ससुराल विदा करते समय तोहफा और कुछ धन दे देता था। ये बातें आप लोगों को पता चल गई। अब अब यही धन वैवाहिक संबंध तय करते तय करने का माध्यम बन गया। पहले तो उस समय तय नहीं किया जाता था। पहले जो माता पिता होते थे वो अपने से ऐसे ही पुत्री को अपने दे देते थे सब एज ए उपहार स्वरूप, एज ए स्त्री धन स्वरूप। लेकिन अब क्या किया जा रहा है, पहले एग्रीमेंट किया जा रहा है, पहले एक कॉन्ट्रैक्ट कर दिया जा रहा है कि हाँ हमें इतना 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 ये चीज़ चाहिए। अब ये क्या हो गया, अब ये भी एक कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट हो गया। ये भी हम अगर इसको कोरिलेट करके अगर इस समय का है तो ये भी एक कॉन्ट्रैक्ट का ही पार्ट हो गया कि हाँ हमें बीस लाख रुपया चाहिए, हमें ये गहना चाहिए, हमें ये फोर व्हीलर चाहिए। तो ये क्या हो गया, एज ए कॉन्ट्रैक्ट ही हो गया। हर विवाह योग्य युवती के पिता की पिता की यही डर सताती रहती है कि अगर दहेज दहेज के लिए उसने धन का इकट्ठा या संचयन नहीं किया तो उसकी बेटी क्या रह जाएगी, उसकी बेटी जो है वो परेशानियों से घिर जाएगी, या तो कुंवारी रह जाएगी, या तो ससुराल में भी जाएगी तो उसका किसी भी प्रकार का ना कोई आदर करेगा ना कोई सम्मान करेगा। ये सभी चीज़ें एक पिता को क्या करने लगती है, एक पिता को सताने लगती है। कब सताने लगती है, जब एक पुत्री जब उसकी शादी करने के योग्य हो जाती है तो एक पिता को ये सारी बातें क्या होने लगती है, सताने लगती है कि अगर हम दहेज के पैसे का प्रबंध नहीं कर सकते हैं, अगर हम एक अच्छा दहेज नहीं देंगे तो एक अच्छा लड़का नहीं मिलेगा, एक अच्छा लड़का नहीं मिलेगा तो हमारी पुत्री क्या होगी, उसके साथ उसके जीवन क्या होगा, ख़राब हो जाएगा। अगर जीवन ख़राब हो जाएगा तो अगर वहाँ पे हम शादी भी कर देते हैं तो उसके घर में अगर दहेज नहीं लेकर जाएगी तो उसके घर में लोगों के द्वारा आदर नहीं किया जाएगा, उसके ऊपर क्रुएल्टी की जाएगी। तो ये तमाम तरह की क्या कर रही है, ये समस्या को पैदा कर रहा है। कौन पैदा कर रहा है, ये पैदा करने का कार्य कार्य सिर्फ दहेज कर रहा है। दहेज ना होता हमारे समाज में तो इस प्रकार से ना होता। यही हमारे लिए क्या है, समस्या का सबर बन गया है। अब हम देखते हैं, अगर हम इतिहास को देखते हैं, अगर हम ऋग्वैदिक काल में दहेज प्रथा का कोई औचित्य या मान्यता ही नहीं थी। पहले के ज़माने में जब ऋग्वैदिक काल था तो उस समय दहेज के बारे में किसी भी प्रकार की मान्यता नहीं हुआ करती थी। अथर्ववेद के अनुसार उत्तर वैदिक काल में बहुत बहुत के रूप में इस प्रथा का प्रचलन शुरू हुआ था। मीन्स की जो बहुत है इसी के रूप में इस प्रचलन का प्रथा का ये जो प्रथा है दहेज लेने का और दहेज देने का ये प्रथा शुरू हुआ था। धर्म ग्रंथों और पौराणिक कथाओं में भी यही कहीं भी दहेज के संबंध में किसी भी प्रकार का उल्लेख नहीं किया गया। मीन्स कि किसी भी धर्म ग्रंथ में किसी भी प्रकार के, किसी भी तरह के दहेज के उल्लेख के बारे में नहीं बताया गया कि कितना दहेज होना चाहिए, क्या दहेज होना चाहिए, इन सारी चीज़ों के बारे में नहीं बताया गया। अब दोस्तों ये पौराणिक चीज़ें थी, उन सबों को हम लोगों ने देख लिया। अब हम देखते हैं आधुनिक काल में कि क्या वाकई में जो दहेज है, ये दहेज नामक डायन जो है, क्या ये परिवारों को निगल जा रही है। अब इसी चीज़ के बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों ये जो घुमा फिरा के मैं आपसे बातें, दस बातें और एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, ये इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जो बातें आपको यहाँ पे आंसर में देख करके, मीन्स कि हमारे एसे फ्रेम में आपको देख करके समझ में आ जा रही है, अच्छी बात है। जो बातें एसे देख करके नहीं समझ में आ रही है, हमारी बातें अगर आप सुने रहेंगे तो उस समय आपके एग्जामिनेशन में ये बातें याद आएंगी और ये बातें एज यूजुअल आप लिख के चले आएंगे तो आपका नंबर जो है, आपका नंबर नहीं कटेगा। हम लोग का मेन उद्देश्य है इस टॉपिक को समझना, इस टॉपिक को समझकर हमें यहाँ से नंबर गेन करना है, हमें अपने एग्जाम को पॉइंट ऑफ व्यू करके ये सारी बातों को हमको देखना और साथ साथ ये भी देखते चलना है कि समाज में किस प्रकार की कुप्रथाएँ बढ़ती जा रही हैं, इस कुप्रथाओं को बढ़ने से रोकने के लिए कौन-कौन से हथकंडे अपनाए जा सकते हैं। अब देखिए आधुनिक काल में क्या है, दहेज। ये दहेज अपने आप में बहुत छोटा शब्द नहीं है, बहुत विकराल शब्द हो गया। दहेज शब्द आज के आधुनिक युग में एक बृहद रूप ग्रहण कर लिया है, जिसके अंतर्गत युवती के माता-पिता और परिवार वालों का सम्मान दहेज में दिए जाने धन दौलत पर ही निर्भर करता है। आजकल का मैंने आपको ऑलरेडी ही बता दिया, जैसे कि बहुत कोई रॉयल फादर है तो अपनी बेटी को कार भी देना चाहता है, उसके बाद से एक कार के बदले दो दो कार दे देना चाहता है, फिर जो भी उसके रिस्पेक्ट में जो भी वो देना चाहता है अपनी बेटी को दे सकता है। लेकिन यहीं पे अगर हम एक निर्धन पिता को रखते हैं उसके बगल में, क्या निर्धन पिता ये सारी चीज़ें दे पाता है कि नहीं दे पाता है? अगर निर्धन पिता जो गरीब पिता है अगर अपनी पुत्री को नहीं दे पाता है तो क्या होता है, उसकी पुत्री के खिलाफ क्या किया जाता है, उसके ससुराल वाले, उसी के ससुराल वाले उसके ऊपर क्रुएल्टी करते हैं, उसको मेंटल टॉर्चर करते हैं, उसके ऊपर सेक्सुअल असॉल्ट करते हैं, मीन्स की तमाम चीज़ें उसके साथ करते हैं। तो ये क्या हो रहा है, एक प्रथा, एक प्रकार तो एक लोगों के लिए तो ये अच्छी बात है कि भाई मेरे पास धन दौलत है, मैं सब कुछ क्या कर रहा हूँ, अपनी बेटी को दे रहा हूँ, मेरी बेटी चैन से रह रही है, सुकून से रह रही है। और एक पिता के पास क्या है कि उसके पास देने के लिए कुछ नहीं है तो उसकी बेटी ये सारी चीज़ें झेल रही हैं। तो ये आजकल के आधुनिक समाज को आप देखिए किस प्रकार हमारा, कहाँ हमारा समाज जा रहा है। वर पक्ष भी सरेआम अपने बेटे का सौदेबाजी कर रहे हैं। जो वर पक्ष होता है ये भी अपने बेटे का सौदेबाजी करता है कि अब तो मेरा बेटा कलेक्टर हो गया, अब मैं जितना चाहूँ उतना रकम मैं लड़की वालों से ऐंठ सकता हूँ, क्योंकि अब तो हमारा बेटा सरकारी नौकरी कर रहा है। दहेज न देने के कारण उनके ससुराल में ही भी मार दिया जाता है। यह एक कुरूप प्रथा बनकर उभर रहा है। मीन्स कि जो दहेज देना और दो दहेज लेना, जो इसीलिए सरकार के द्वारा भी बार बार कदम उठाया जाता है, डॉरी प्रोहिबिशन एक्ट को लागू किया जाता है। अभी मैं इसको आईपीसी के साथ भी कोरिलेट करके आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार से आईपीसी से भी आप लॉ के स्टूडेंट हैं, जब आप लीगल आप ऐसे लिखते हैं तो उसमें ये सारी बातों को आपको इनकॉर्पोरेट करना होता है, उन सभी चीज़ों को आपको बताना होता है। जब तक आप नहीं बताएंगे तब तक एग्जामिनर को कैसे लगेगा कि आप एक लॉ स्टूडेंट हैं या आप एक नॉर्मल स्टूडेंट हैं।
ठीक, अब दहेज का अर्थ देखिए, दहेज का क्या अर्थ होता है। दहेज शब्द का अर्थ है कि जो संपत्ति विवाह के समय वधू के पिता की तरफ से वर को दी जाती है, इसको क्या कहा जाता है, इसी को नॉर्मल वे में दहेज कहा जाता है। जैसे कि मान लीजिए आपसे कोई भी पूछ ले कि नॉर्मल तरीके से कि ये बता दीजिए भाई साहब दहेज क्या होता है, तो दहेज वही होता है जो विवाह के समय स्त्री के मीन्स की पुत्री के पिता के द्वारा वर के पिता को या वर को दिया जाता है, तो उसी को क्या कहा जाता है, दहेज कहा जाता है। दहेज दहेज प्रथा क्या है, दहेज प्रथा को देख लीजिए कि दहेज प्रथा आखिर में ये जो प्रथा उभर करके सामने हमारी आ रही है, कौन सी प्रथा, जो दहेज प्रथा, ये क्या है, ये हमारी संस्कृति में कब से विद्यमान है, कैसे विद्यमान है, कैसे आया। दहेज प्रथा क्या है, संस्कृत में दहेज शब्द का समानार्थी शब्द दायज होता है, मीन्स कि किसी को देना, जो दायज का मतलब होता है किसी चीज़ को दिया जाता है, इसका अर्थ धन या उपहार होता है। मीन्स कि या तो आप धन में दे रहे हैं या किसी चीज़ को उपहार में दे रहे हैं, या तो आप कैश में दे रहे हैं या काइंड में दे रहे हैं या गिफ्ट दे रहे हैं, इसको क्या कहा जाता है, इसको संस्कृत में दायज कहा जाता है। और दायज का मतलब होता है as a gift, as a dower, as a उपहार, एज अ रिस्पेक्ट, आप जो भी चीज़ कह सकते हैं यहाँ पे आप उसको कह सकते हैं। विवाह के अवसरों पर कन्या पक्ष की ओर से वर पक्ष को दिए जाने वाले उपहारों को दहेज कहा जाता है। सिंपल लैंग्वेज में सिंपल तरीके से मैंने ये बता दिया, कन्या पक्ष से जो भी चीज़ दिया जा रहा है वर पक्ष को, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको दहेज कहते हैं। दहेज प्रथा भारतीय समाज में प्राचीन काल में इस प्रथा को स्वेच्छा से साथ बिना लालच के और सौदेबाजी के भाव से किया जाता था। पहले के ज़माने में क्या किया जाता था, पहले के ज़माने में मैंने आपसे बताया ना कि किसी भी प्रकार का वहाँ पे सौदेबाजी नहीं किया जाता था। लेकिन अब ये क्या हो गया, अब ये एज ए कॉन्ट्रैक्ट ये हो गया है कि मुझे 20 लाख रुपया चाहिए, मुझे 30 लाख रुपया चाहिए, मुझे फोर व्हीलर चाहिए, और ये भी बता दिया जाता है कि मुझे ये कंपनी की ही फोर व्हीलर चाहिए और इतने सीटर वाली फोर व्हीलर चाहिए। साथ साथ में अगर मुझे नेकलेस चाहिए तो मुझे ये वाली नेकलेस चाहिए, मुझे डायमंड की नेकलेस चाहिए। ये सारे क्या किया जा रहा है, पहले ही कॉन्ट्रैक्ट कर लिया जाता था, अब कर लिया जा रहा है आधुनिक काल में। लेकिन पुराने काल में जब दहेज दी, नहीं दिया जाता था, दहेज था लेकिन उसको दहेज के रूप में न देख करके एक उपहार के रूप में, वहाँ पे किसी भी प्रकार की डिमांड नहीं हुआ करती थी कि नहीं मुझे यही चाहिए और ये नहीं मिलने पर ये नाराज़गी इस प्रकार की नहीं होती। बहुत पुराने टाइम की हम बात कर रहे हैं। तो दहेज जो है आज भयावह रूप ग्रहण कर लिया। दहेज प्रथा के कारण भाई क्या क्या कारण है कि दहेज प्रथा हमारे समाज में आया। कन्या का विवाह विवाह अपने ही जाति अपने ही उपजाति में करना होता है। जाहिर सी बात है कोई भी पुत्र होता है चाहे कोई भी पुत्री होती है, अगर मैं जिस जाति का हूँ तो मैं उसी जाति का लड़का ढूंढता हूँ। अगर दूसरे जाति के मैं लड़के से अपनी पुत्री का शादी कर देता हूँ तो लोग हमें भला भला बुरा कहने लगेंगे कि अरे एक ऐसा पिता है कि अपनी बेटी का दूसरे जाति में विवाह कर दिया। तो ये भी एक समस्या बनकर उभर रही है कि मुझे मैं जिस जाति का हूँ उसी जाति का उसी उपजाति का अगर लड़का मिलता है तभी मैं क्या कर सकता हूँ, विवाह कर सकता हूँ या तो नहीं कर सकता हूँ। अब एक योग्य वर के लिए कन्या पक्ष को अधिक से अधिक दहेज देने के लिए धन को इकट्ठा करना पड़ता है। दूसरी बात यह है कि भाई अगर हमारे ही जाति का अगर हमें लड़का ढूंढना है, हमें अपने ही उपजाति का अपने ही कास्ट का लड़का ढूंढना है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले तो हमें दर दर भटकना पड़ेगा, पहले उस जाति का लड़का देखना पड़ेगा और अपनी लड़की के लिए वो भी देखना पड़ेगा कि ये क्या ये उसके लिए सुवर है कि नहीं, मीन्स कि अच्छा वर है कि नहीं। अगर अच्छा वर मिल जाता है तो उसके लिए हमें क्या देखना पड़ेगा कि हमारे पास उतने उसको देने के लिए दहेज के रूप में धन है कि नहीं। ये सारी समस्याएँ किसको झेलना पड़ता है? एक पिता को झेलना पड़ता है। किसके पिता को? पुत्री के पिता को झेलना पड़ता है। अब आगे देखिए, इसके अलावा बाल विवाह भी दहेज प्रथा का एक कारण बन गया है। बाल विवाह जो हुआ करता था ये भी एक दहेज प्रथा का कारण बन गया है, क्योंकि माता पिता वर वधू का चुनाव स्वयं करते हैं। और ये भी एक कारण है कि माता पिता वर वधू का चुनाव करते हैं, वह अगर वर वधू खुद से ही अपने आप को चुन लेते हैं तो वहाँ पर दहेज की तो बात रही नहीं जाती है। लेकिन जहाँ पिता के द्वारा अपनी पुत्री के लिए वर चुना जाता है, पिता कहता है कि मैं तुम्हारे लिए सुयोग्य वर ढूंढूंगा, मैं ऐसा ढूंढूंगा, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, पिता के ऊपर एक अलग से बर्डन क्रिएट हो जा रहा है और पिता को वहाँ पे क्या देना पड़ रहा है, एज अ डावर वहाँ पे देना पड़ रहा है और पिता के ऊपर एक प्रकार का बर्डन आ जा रहा है। अब आगे देखिए, जिससे वर पक्ष के द्वारा लाभ कमाने के लिए दहेज की मांग करके मनमानी रकम निर्धारित करती है। जैसे ही पिता किसी पुत्र के यहाँ जाता है, किसी लड़के किसी वर पक्ष के पास जाता है कि हाँ हमारी कन्या है, हम अपनी कन्या का आपके लड़के से विवाह करना चाहते हैं, जैसे ही पता चल जाता है कि हाँ इनके पास इतनी संपत्ति है, उसी के अकॉर्डिंग दुगना लड़के के द्वारा क्या किया जाता है, डिमांड किया जाता है कि हाँ हमें इतना दहेज के रकम में हमें इतना ये ये चीज़ चाहिए। अगर पिता एग्री होता है तो पिता देता है, शादी करता है, अगर नहीं एग्री होता है तो बेचारा मुंह लटका करके पिता क्या हो जाता है, निराश होकर के चला जाता है। तो ये एक प्रकार का बहुत बड़ा भयावह स्थिति बन गया है दहेज को लेकर के। और दहेज आजकल के कहाँ पे मिल रहा है, शिक्षा, शिक्षा जो है ये और दहेज को बढ़ावा देने लगी है। जो शिक्षा है ये भी दहेज को बढ़ावा देने के इसकी भी एक अग्रिम भूमिका है। अब देखिए, शिक्षा और सामाजिक प्रतिष्ठा भी दहेज प्रथा का एक कारण बन गया है। मीन्स कि हमें अपनी प्रतिष्ठा भी दिखाना है, मुझे दिखाना है कि हाँ मैं अपने शादी में इतना खर्चा किया हूँ, मैं पचास बोलेरो लेकर के गया हूँ, मैं पचास स्कॉर्पियो लेकर के गया हूँ। ये क्या है, ये दिखाया, ये शो ऑफ किया जा रहा है कि हाँ मैं इतना अमीर हूँ, मैं इतना रईस हूँ कि इतना चीज़ों क्या क्या कर रहा हूँ, एक यहाँ पे शो ऑफ कर रहा हूँ। अगर कन्या पक्ष दहेज ज़्यादा से ज़्यादा देता है तो उसका समाज में प्रतिष्ठा में वृद्धि होता है। और कन्या पक्ष के भी द्वारा बताया जाता है, जो पिता जो अमीर है, जो देने के, जो धन देने के लिए सक्षम है, वो बताता है कि मैं अपनी बेटी को पचास लाख रुपए दे करके मैं विवाह कर रहा हूँ, मैं फोर व्हीलर दिया हूँ, तमाम प्रकार का सामान दिया हूँ। ये क्या है? <clears throat> ये एक प्रकार का बढ़ावा है, ये एक प्रकार का दहेज को ये लोग क्या कर रहे हैं, बढ़ाने में, मीन्स कि दहेज को प्रमोट करने में ये लोग काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन्हें समाज को देखना चाहिए। समाज में हर प्रकार के लोग होते हैं, कोई निर्धन है, कोई बहुत निर्धन है, कोई बहुत अमीर है, इन सारी चीज़ों को वहाँ पे देखना चाहिए। अब आगे देखिए, अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, अगर लड़का सरकारी नौकरी करता है तो उसके परिवार वाले को मोटे दहेज की रकम मांग करते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि कोई लड़का है जो सरकारी नौकरी पा गया है, अब उसके परिवार वाले क्या करेंगे, अब लड़की पक्ष से, अगर लड़की पक्ष कोई आ रहा है शादी करने के लिए तो उससे मोटी रकम की मांग की जाती है। और सरकारी लड़कों का आप क्रेज इस समय देख ही रहे हैं कि भाई मैं सरकारी नौकरी कर रहा हूँ, मेरी लाइफ सिक्योर्ड है, मैं अनसिक्योर्ड तो हूँ नहीं, मुझे रकम भी क्या चाहिए, बहुत हाई रकम चाहिए। कब? शादी के टाइम।
महंगाई भी दहेज प्रथा का प्रमुख रूप कारण बना हुआ है। जो महंगाई है ये भी दहेज प्रथा का एक प्रमुख कारण बना हुआ है, क्योंकि महंगाई इतनी हो गई है कि लोग कहते हैं अब आप समाज को देख लीजिए, समाज में फलाने के लड़के को मीन्स कि किसी दूसरे के लड़के को 10 लाख रुपया मिला था, आप हमारे लड़के को 7 लाख देने के लिए करें नहीं। अब देख लीजिए महंगाई भी, उनका लड़के को 2012 में 10 लाख रुपया मिला था, अब तो 2023 चल रहा है, अब तो हमारे लड़के को डेढ़ गुना दुगुना मिलना चाहिए। तो ये भी क्या है, एक कुप्रथा हो गई। महंगाई भी हमारे दहेज के लिए क्या हो रहा है, हिस्सा बन रहा है उसका। वर्तमान में व्यक्ति को हर प्रकार की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अधिक मात्रा में धन की आवश्यकता होती है। तमाम तरह के खर्चे किए जा रहे हैं, ज़बरदस्ती खर्चे किए जा रहे हैं विवाहों में। वे विवाह को धन प्राप्त करने का एक अच्छा अवसर मानते हैं। जो लोग होते हैं जो चाहते हैं कि हमारे पास 4 पुत्र हैं तो हम क्या करेंगे, हम चारों पुत्रों का विवाह करेंगे तो हमें धन प्राप्त करने का अच्छा एक मौका ये भी हो जाता है। और कन्या पक्ष से अधिक मांग करके अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने में वो सफल हो जाते हैं। अब देखिए दहेज के कारण मृत्यु, जाहिर सी बात है सारी चीज़ों के बारे में आप लोगों ने देख लिया, तो अब आईपीसी से क्यों नहीं इसको कोरिलेट करेंगे। जब आईपीसी से कोरिलेट करेंगे तो आपको सारी चीज़ें और आसानी से समझ में आएंगी। अब देख लीजिए दहेज के कारण मृत्यु, कौन किस प्रकार के दहेज के कारण से मृत्यु होता है। दहेज संबंधी अपराधों के कारण अगर किसी भी मृत्यु हो जाती है तो भारतीय दंड संहिता के अधीन प्रावधान किया गया। अगर दहेज को लेकर के किसी भी महिला की मृत्यु हो जाती है तो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया आईपीसी की धारा 304 बी उसके ऊपर क्या किया जाएगा, लाइबल किया जाएगा, उसके ऊपर इम्पोज किया जाएगा और कहा जाएगा कि आपने क्या किया है, आपने दहेज मृत्यु किया है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप चाहेंगे तो इसको देख सकते हैं। देखिए दहेज निषेध अधिनियम 1961 दहेज लेने के जुर्म में 5 साल की सज़ा और 15,000 रुपये जुर्माना तक भी पार्लियामेंट के द्वारा लगाया गया। पार्लियामेंट के द्वारा भी बार बार समय समय पर कदम उठाया जाता है कि आप दहेज को नहीं लेंगे, आप दहेज को नहीं प्रमोट करेंगे, ना आप दहेज लेंगे ना आप दहेज देंगे। अगर आप दहेज लेते हैं या फिर आप दहेज देते हैं तो उसके लिए क्या है, उसके लिए पार्लियामेंट के द्वारा कानून बनाया गया, लेकिन कानून का पालन कर ही कौन रहा है, यही तो समस्या है। अगर कानून का पालन सब कोई के द्वारा किया जाता तो आज ये दहेज नामक टॉपिक को हम यहाँ पे बैठ करके डील ना करते। अब आगे देखिए कह रहा है भारतीय दंड संहिता की धारा 498 में पति और उसके रिश्तेदार संपत्ति अथवा किसी वस्तु के लिए असंवैधानिक मांग के लिए उसके लिए 3 साल का कैद है। अगर 498 ए में अगर पति के द्वारा किया जा रहा है क्रुएल्टी या उसके किसी रिलेटिव के द्वारा क्रुएल्टी किया जा रहा है, अगर किसी चीज़ की मांग की जा रही है लड़की वाले पक्ष से, तो ये माना जाएगा कि ये आपने क्या किया, उसके साथ क्रुएल्टी किया और उसके लिए 3 साल की सज़ा के बारे में भी यहाँ पे प्रावधान किया गया। बात करते हैं धारा 406 के, इसमें 3 साल के कैद के बारे में बताया गया कि धारा 306 के अंदर, धारा 406 के अंतर्गत किस प्रकार का कैद है। भारतीय दंड संहिता की धारा 304 बी में कम से कम 7 वर्ष से लेकर के आजीवन कारावास तक की सजा के बारे में ये सारी चीज़ें को बताया गया। अब आप लॉ के स्टूडेंट हैं, आप इसको अच्छे से कोरिलेट कर सकते हैं। अब देखिए, अब इसके निष्कर्ष, जो निष्कर्ष आप लिखेंगे वो निष्कर्ष थोड़ा सा ही होगा लेकिन सटीक होना चाहिए। अब देखिए निष्कर्ष आप कैसे लिखेंगे। दहेज प्रथा एक प्रकार का कुप्रथा है, इसको रोकने के लिए कड़े से कड़े कदम उठाना चाहिए। और यहाँ पे आप आगे भी लिख सकते हैं, कि केंद्र सरकार के द्वारा मीन्स कि पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा भी लगातार नए नए कानून दहेज प्रथा को रोकथाम के लिए क्या किया जा रहा है, बनाया जा रहा है, और जिनका कड़ी से कड़ी तरह से पालन करने के लिए भी वहाँ पे प्रावधान अंकित करके दिया जा रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार से जितना भी एसे था वो मैंने आपके एसे को टॉपिक को यहाँ पे मैंने डील किया। दोस्तों एक इन्फॉर्मेशन और आपको देना चाहता हूँ और रिक्वेस्ट भी करना चाहता हूँ। साथियों आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और बेल बटन दबाना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। साथियों एक और रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपको ये सेशन देख रहे हैं आपको अच्छा लगता है तो आप हमें प्लीज़ कमेंट करके बताएँ आपको और किस टॉपिक पर एसे पे आपको चाहिए, किस टॉपिक पे आपको एसे चाहिए, वो टॉपिक पे मैं एसे आपके लिए ज़रूर लेकर के आऊँगा। अगर मुझे लगेगा कि वो आपके एग्जामिनेशन के लिए रेलेवेंट है तो मैं आपके लिए ज़रूर एसे का टॉपिक आप के लिए लेकर के आऊँगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो को वॉच करने के लिए। Thank you.